इस बार बांग्लादेश टीम वर्ल्ड कप में तारीख ज़रूर रकम करेगी। वो कारनामा जो इससे पहले बांग्लादेश टीम या ऑफिशियल सरंजाम नहीं दे सके, वो इस बार बिलाखिर हो जाएगा।
আসসালামু আলাইকুম, আপনারা কেমন আছেন? আশা করি সবাই ভালো আছেন। আমি জুনেদ, আপনারা দেখতেছেন Junaid Ali Official। আমি আপনাদের জন্য একটি ভিডিও প্লে করতে যাচ্ছি, সবাই দেখবেন, আশা করি সবাই দেখবেন, ভালো লাগবে। आज बात करने वाले हैं कि Bangladesh umpire change the history. Bangladesh एक दफा फिर हिस्ट्री को चेंज करने जा रहा है। वर्ल्ड कप के अंदर बांग्लादेश की तरफ से एक ऐसा कदम उठाया जा रहा है जो आज से पहले नहीं उठाया गया। तो बांग्लादेश ने एक दफा फिर तारीख के अंदर अपना नाम दर्ज करवा लिया है। ऐसा क्या होने जा रहा है वर्ल्ड कप के अंदर कि बांग्लादेश हिस्ट्री के अंदर ये पहली दफा करने जा रहा है और तारीख में अपना नाम दर्ज करवाने जा रहा है। तो आज इसी हवाले से वीडियो है, वीडियो में देखेंगे मजीद और आपको टाइटल देख के पता चल गया होगा कि किस मौजू पे बात करने वाले हैं। तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलें वीडियो शुरू करते हैं जी। 1 2 3।
बांग्लादेश, जी हाँ, वही बांग्लादेश जो कि एशिया कप में सुपर फोर राउंड में सिर्फ एक ही मैच जीत पाई थी, क्या वर्ल्ड कप 2023 में कोई कारनामा सरंजाम दे सकेगी या नहीं, इसका तो नहीं पता, मगर इस बार बांग्लादेश टीम वर्ल्ड कप में तारीख ज़रूर रकम करेगी। वो कारनामा जो इससे पहले बांग्लादेश टीम या ऑफिशियल सरंजाम नहीं दे सके, वो इस बार बिलाखिर हो जाएगा। वो कारनामा क्या है और कौन सरंजाम देगा और कैसे बदलेगी वर्ल्ड कप में बांग्लादेश की तारीख, ये जान सकेंगे आप इस रिपोर्ट में।
बांग्लादेश ने बतौर टीम हालिया बरसों में कई कारनामे सर अंजाम दिए हैं और उनके चंद खिलाड़ियों का शुमार टॉप क्लास प्लेयर्स में होता है, जो अपनी अलग शनाख्त बनाने में कामयाब रहे हैं। मगर बदकिस्मती से बांग्लादेश का कोई भी अंपायर अभी तक अपना नाम नहीं बना सका। लेकिन अब बांग्लादेश की क्रिकेट तारीख में रहने वाला ये खला भी पुर होने जा रहा है, क्योंकि वर्ल्ड कप 2023 में आपको एक ऐसे अंपायर भी बड़े मैचेस में ग्राउंड्स में दिखेंगे जिनका ताल्लुक बांग्लादेश से होगा, और वो अंपायर हैं शरफुद्दौला इब्ने शाहिद, जो कि ख़ुद एक टॉप क्लास क्रिकेटर रहे हैं।
बतौर खिलाड़ी तो वो ज़्यादा नाम नहीं कमा सके, मगर किसी वर्ल्ड कप में अंपायरिंग करने वाले वो पहले Bangladeshi अंपायर बनने का एजाज़ पा लेंगे, जिन्होंने ये सफ़र शदीद तनकीद सहते और सख्त मेहनत करते तय किया। उनका कहना है कि बांग्लादेश में बतौर अंपायर आगे बढ़ना बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि वहाँ पर अंपायर्स को कोई पूछता तक नहीं और ना ही कोई उसकी परवाह करता है। शायद यही वजह है कि सन 2000 में टेस्ट स्टेटस हासिल करने के बावजूद बांग्लादेश का एक भी अंपायर आईसीसी एलीट पैनल में शामिल नहीं हो सका। इस लिहाज से देखा जाए तो ये शरफुद्दौला का बहुत बड़ा कारनामा है, जिसे देखकर शायद अब और भी Bangladeshi लोग अंपायरिंग की जानिब आएंगे।
तो जी व्यूअर, ये थी वीडियो और आपने देखा कि ये तारीख में पहली दफ़ा होने जा रहा है कि सन 2000 में बांग्लादेश ने टेस्ट स्टेटस हासिल कर लिया, लेकिन उसके बावजूद आज तक किसी बड़े इवेंट के अंदर बांग्लादेश का अंपायर देखने को नहीं मिला। बांग्लादेश की तरफ से किसी अंपायर ने इतना नाम नहीं कमाया जो इस दफ़ा होने जा रहा है। भारत के अंदर होने वाले इस वर्ल्ड कप के अंदर बांग्लादेश का अंपायर भी शामिल होगा। पैनल के अंदर पहली दफ़ा, तारीख में पहली बार बांग्लादेश की तरफ से एक अंपायर हिस्सा ले रहा है। तो ये बांग्लादेश के लिए एक बड़ा एजाज़ है कि तारीख में जो खला था वो भी पूर्ण होने जा रहा है और पहली दफ़ा तारीख के अंदर बांग्लादेश की तरफ से अंपायरिंग करने जा रहे हैं शरफुद्दौला शाहिद। तो ये तारीख में पहली दफ़ा होने जा रहा है और बांग्लादेश को बड़ा एजाज़ मिलने जा रहा है कि बांग्लादेश की तरफ से एक अंपायर भी ग्राउंड के अंदर नजर आएगा और बांग्लादेश की तरफ से आज तक कोई भी क्रिकेट के बड़े इवेंट के अंदर अंपायर कोई शोहरत हासिल नहीं कर सका, कोई बड़े इवेंट में अंपायरिंग नहीं कर सका। तो ये बांग्लादेश के लिए बड़े एजाज़ की बात है और ये तारीख में होने जा रहा है। तो ये अगर इस दफ़ा हो जाता है तो आने वाले टाइम पे बांग्लादेश के लिए ज़्यादा ये मौके होंगे कि बांग्लादेश से ज़्यादा अंपायर निकल के सामने आएंगे। तो बांग्लादेश की टीम एशिया कप में सुपर फोर में एक ही मैच जीत पाई, वो भी भारत के अगेंस्ट, एक बड़ी टीम के अगेंस्ट, उस टीम के अगेंस्ट जो आईसीसी के अंदर, जो एशिया कप के अंदर एशिया कप की चैंपियन बनी। सुपर फोर मरले में बांग्लादेश की टीम ने उसको शिकस्त दी। तो ये बहुत ही अजीब बात है कि सुपर फोर में बाहर होने वाली बांग्लादेश की टीम ने उस एशिया कप की फाइनल टीम को, जिसने फाइनल जीता, उसको शिकस्त दी थी। तो ये बांग्लादेश की तरफ से पहली दफ़ा होने जा रहा है और बांग्लादेश का कोई एक अंपायर जो इंटरनेशनली एक बड़े इवेंट के अंदर हिस्सा लेने जा रहा है, तो ये बांग्लादेश के लिए एक अच्छा मौका है। तो आने वाले टाइम पे हमें मजीद Bangladeshi अंपायर देखने को भी मिलेंगे। तो ये थी आज की वीडियो। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं ज़रूर कमेंट करके हमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया।